Hello and welcome back everyone, मेरा नाम है आशीष और आप देख रहे हैं Testy Codeiz channel. So guys, ये हमारे ecommerce application का तीसवां पार्ट है और आज की इस वीडियो में हम लोग डिज़ाइन करने वाले हैं अपने चेकआउट कंपोनेंट को। बेसिकली पिछले वीडियो में हमने चेकआउट कंपोनेंट का टाइप स्क्रिप्ट फाइल में कोड लिखा था, जहां पर हमने बाय ऑर्डर के लिए कोड लिखा था, ऑर्डर प्लेस करने के लिए लिखा था, आईडी गेट करने के लिए लिखा था और कौन से आईडी पे हमारा वर्क हो रहा है उसके लिए हमने कोड लिखा था। अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो आपको आई बटन पे मिल जाएगा, आप वीडियो देख लीजिए, उसके बाद आप इस वीडियो को देखिए, तब ज़्यादा समझ में आएगा। ठीक है, तो चलते हैं एक बार आपको रिकॉल कराते हैं कि पिछले वीडियो हमने क्या डन किया था, उसके बाद हम आगे प्रोसीड करेंगे। ठीक है, तो हम आ जाते हैं अपने विजुअल स्टूडियो कोड पे और ये देख सकते हो ये इस कंपोनेंट पे हमने कोड लिखा था। सबसे पहले जो कुछ नेसेसरी वेरिएबल्स थे उसको मैंने क्रिएट किया यहाँ पर, उसके बाद कुछ सर्विसेज मैंने इंजेक्ट की कंस्ट्रक्टर में, उसके बाद यहाँ पर हमने कुछ मेथड्स बनाए लाइक प्रोडक्ट डिटेल, यूज़र का एड्रेस और ऑर्डर प्लेस करने के लिए डिटेल्स। आफ्टर दैट उसको हमने कॉल कर लिया कहाँ पर, एन जी ऑन इनिट पर लाइफ साइकिल हुक के थ्रू। अब हम मूव करने वाले हैं अपने एच टी एम एल पार्ट पे। तो चलिए सबसे पहले हम एच टी एम एल पार्ट को देख लेते हैं और यहाँ पर कुछ थोड़ा सा कुछ कोड लिख लेते हैं। ठीक है, तो सिंपली बहुत ज़्यादा कोड नहीं है, बहुत माइनर सा कोड है। तो आते हैं अपने हम एच टी एम एल पे और यहाँ पर हम थोड़ा-थोड़ा आउटपुट दिखाते आपको चलेंगे, कोशिश करेंगे कि आपको थोड़ा-थोड़ा आउटपुट दिखाते चलें। ठीक है, सेकेंड, ये एच टी एम एल, ठीक है, और इसको हमने किया कट। और यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आपको <clears throat> एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, एक सिंपली बी आर टैग लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पर मैंने एच थ्री लिया, इसका आ, क्लास देता हूँ text hyphen centre and text hyphen bold. ठीक है, बेसिकली मैंने क्लास लिया और यहाँ पर <clears throat> मैं दिखाना चाहता हूँ कि जिस प्रोडक्ट आईडी पे आपने क्लिक किया है उसकी क्या डिटेल है। ठीक है, तो मैं सिंपली लिखा लिख दूंगा यहाँ पे you clicked on product ID. ठीक है, और यहाँ पर सिंपली मैं इंटरपोलेट कराऊंगा सिंगल प्रोडक्ट आईडी और सेव करा दूंगा। ठीक है, अभी हम देखते हैं कि हमारा आउटपुट क्या आता है। हम आते हैं ब्राउज़र पर और सबसे पहले हम लॉगिन कर लेते हैं किसी बायर की आईडी से। तो हमारी बायर की आईडी है Ashish at the rate Gmail dot com. ठीक है, और पासवर्ड है one two three four five six seven eight nine. And login करते हैं तो हमें कुछ ऐसा डिटेल्स, प्रोडक्ट्स की डिटेल दिखती है और हम लेट सपोज इस वाटर बॉटल पे हम बाय नाउ पे क्लिक करते हैं। जैसे मैं बाय नाउ पे क्लिक किया तो यहाँ पे लिख के आ रहा है ना you clicked on product ID two, मतलब मैं दूसरी प्रोडक्ट आईडी पे मैंने क्लिक किया है।
अब इससे आपको समझ में आ रहा होगा, देखो मैंने इस टू को तो लिखा नहीं था, इसकी मैंने डायनेमिक इंटरपोलेट कराया था, वहाँ से जो भी आईडी मिला उसके बिहाफ पे यहाँ पे रिप्रेजेंट हो गया, ठीक है। तो इससे आप ये समझ सकते हो कि अभी हम एकदम सही ट्रैक पे हैं, हमारा जो प्रोडक्ट की आईडी वगैरह है सही गेट हो रही है, ठीक है। तो चलो हम एक काम कर लेते हैं, इसको करते हैं कमेंट, एक सेकेंड, यहाँ पे ये हमारा फालतू खुला है नोटपैड, इसको करता हूँ क्लोज पहले। हाँ, यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर हम इस लाइन को अभी करते हैं कमेंट थोड़ी देर के लिए। मैंने कमेंट कर दिया। नाउ अब हम यहाँ पर सिंपली सबसे पहले एक नैब जैसे हमने बनाया था ना, वहाँ पे बायर चेक बायर प्रोडक्ट आ रहा है, तो वैसे अब यहाँ पे आएगा बायर चेकआउट का, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपली लेता हूँ नैब और इसका मैं एरिया लेवल देता हूँ, एरिया हाइफन लेवल, और एरिया लेवल में मैं सिंपली ब्रेड क्रब, ठीक है, ब्रेड क्रम, और इसको इसके अंदर मैं एक ऑर्डर लिस्ट लेता हूँ, ओ एल टैग, और इसका जो क्लास होगा हमारा सेम क्लास रखता हूँ। इसके अंदर अब मैं लेने वाला हूँ एल आई टैग, जिसका क्लास होगा ब्रेड हाइफन आइटम, ठीक है। और यहाँ पे मैं देता हूँ एक एंकर टैग लेता हूँ। इस एंकर टैग पे बेसिकली कोई भी रेफरेंस नहीं होगा, जस्ट ब्लू कलर से दिखेगा बस, ठीक है। मैंने लिया बायर, बायर का बी कैपिटल रखता हूँ मैं, एंड सेम एज दिस बिल्कुल मैं कॉपी करूँगा और इसको मैं पेस्ट कर दूँगा, ठीक है। और यहाँ पर सेकेंड लूँगा चेकआउट, सेव कर दे रहा हूँ, ठीक है। आपको आउटपुट एक बार दिखा देता हूँ। अब देखो कुछ ऐसा दिख रहा है, परफेक्ट। नाउ अगर आप बायर पे आ, आते हैं और यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे भी मैंने सेम ऐसे ही लिया था, पर यहाँ पे देखो ब्लू कलर से यहाँ हाईलाइट हो रहा था, तो मैं एक काम कर देता हूँ, यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पर मैं router link is equal to यहाँ पर मैं दे देता हूँ फॉरवर्ड स्लैश बायर डैशबोर्ड, ठीक है। और इसको सेव कर दूंगा तो अब आप देखोगे यहाँ पे ब्लू कलर से, अच्छा यहाँ पर अभी ब्लू कलर से नहीं आया है तो कोई दिक्कत नहीं है, आ जाएगा। ओके, ठीक है, अब इसको हम ऐसे ही रखते हैं, बहुत ज़्यादा उस पर डीप पे नहीं जाते हैं, इसकी डिज़ाइनिंग से हम कलर दे देंगे इसमें। ठीक है, अब हमारा नैप क्लोज हो चुका है और अब हम आते हैं नैप क्लास के बाहर और सिंपली यहाँ पे एक रो क्रिएट करते हैं। इस रो के अंदर हम col dot col hyphen M D hyphen यहाँ पर एट लेते हैं, ठीक है, और इसके अंदर एक हम सिंपली कार्ड लेते हैं और इस कार्ड के अंदर हम एक कार्ड हेडर लेंगे, ठीक है, डॉट कार्ड हाइफन हेडर। और बेसिकली इस कार्ड हेडर के अंदर हमारा जो डिटेल होगा वो होगा product detail. Product details, details क्या डिटेल ही होगा, ठीक है। नाउ अब इस डिव जहाँ क्लोज हो रहा है इसके जस्ट बाद हम क्रिएट करेंगे कार्ड की बॉडी। तो हम सिंपली लिखेंगे dot card hyphen body dot product hyphen detail. Basically इस क्लास को बनाना पड़ेगा तो हम इसको बना देंगे बाद में, ठीक है। एंड अब इसके अंदर हम एक रो लेंगे फिर से और इस रो के अंदर हम एक लेंगे col M D four dot col hyphen M D hyphen four, ठीक है। और इस फोर के अंदर हम एक इमेज इंटरपोलेट कराएंगे, तो सिंपली हम इमेज टैग कॉल करेंगे और यहाँ पर जो एस आर सी आएगा इस एस आर सी के अंदर हम यहाँ पर individual product ternary operator dot upload photo, ठीक है, हमारे पास अपलोड फ़ोटो है और साथ में इसका जो क्लास होगा उसको भी हम डिफाइन करने वाले हैं। इसकी क्लास जो होगी basically card hyphen image top, ठीक है, ये क्लास होगी। एंड नेम देना चाहो तो आप यहाँ पर इंटरपोलेट कर सकते हो बिल्कुल इंडिविजुअल प्रोडक्ट डॉट नेम से। ओके, फॉर नाउ अब यहाँ पे देख लेते हैं एरर किस लिए आ रहा है। अच्छा, ये हमारे टर्नरी ऑपरेटर के लिए, बेसिकली टर्नरी ऑपरेटर इसलिए लगाया जाता है कि इन केस अगर वैल्यू अनडिफाइंड या नल हुई, ठीक है, तो उस केस को हैंडल करने के लिए लगाते हैं इसको। तो हम एक काम करते हैं, अगर इसको हटा देते हैं तो आपका कोई एरर नहीं आएगा, ठीक। चलो समझ गए, यहाँ पर ये हो गया। अब सेकंड, इसके जस्ट बाद हम ये फोर कॉलम का तो हमने एमडी ले लिया, अब एट कॉलम बचा है, ठीक है, तो अब बाकी एट कॉलम लेते हैं, dot col hyphen M D hyphen eight, ठीक है। अब इस एट कॉलम में हम एक एक डिटेल रिप्रेजेंट कराएंगे। लेट सपोज हमें लेना eight four H four dot text hyphen bold, ठीक है।
टेक्स्ट हाइफन बोल्ड, और एच फोर में मैं आ, साथ ही साथ इसका जो होगा क्लास कार्ड हाइफन टाइटल दे देते हैं। यहाँ पे मैं सिंपली इंटरपोलेट कराने वाला हूँ इंडिविजुअल प्रोडक्ट डॉट नेम, क्योंकि प्रोडक्ट का नेम यहाँ रिप्रेजेंट करेगा एच फोर में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर सिंपली आपको एक ब्रेक टैग लगाना पड़ेगा। उसके बाद अब यहाँ पर हम एक पैराग्राफ टैग लेने वाले हैं और जिसका क्लास होगा card hyphen text, card hyphen text and product hyphen D S C, ठीक है। ओके, नाउ यहाँ पर हम इंडिविजुअल प्रोडक्ट डॉट, यहाँ पर हमें डिस प्रोडक्ट के डिस, डिस्क्रिप्शन दिखाना है तो डॉट प्रोडक्ट, एक सेकेंड, यहाँ पे प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन नहीं आएगा, ऐसे कैसे हो सकता है? प्रोडक्ट के अंदर हमने प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन ही नहीं ले रखा है, इसका मतलब हमें देखना पड़ेगा इसको। मॉडल पे आते हैं एक बार, मॉडल वेरीफाई करते हैं मॉडल में क्या है, कोर कहाँ गया, ये रहा core part, model, object model और प्रोडक्ट अपलोड डिस्क्रिप्शन। अरे यार प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन होना चाहिए था यहाँ पर, चलो ठीक है अपलोड डिस्क्रिप्शन ही लिख लेते हैं अभी, इसको मैं बाद में फिनिशिंग कर दूंगा, ठीक है। अपलोड डिस्क्रिप्शन, ओके, ये हो गया हमारा डिस्क्रिप्शन के लिए। नेक्स्ट अब हम प्राइस को भी दिखाना है हमको, तो अगेन यहाँ पर एक पैराग्राफ टैग लेंगे, इस पैराग्राफ के अंदर हम एक स्पैन टैग लेंगे बेसिकली, और इस स्पैन टैग का <clears throat> क्लास रखेंगे हम float left dot float hyphen left, ठीक है। और इसके अंदर भी हम एक स्ट्रॉन्ग टैग लेने वाले हैं, स्ट्रॉन्ग टैग, और यहाँ पर लिखेंगे एम आर पी कोलन, और इस स्ट्रॉन्ग के बाद हम यहाँ पर इंटरपोलेट कराएंगे directly with the help of del tag element, ठीक है।
Individual product dot M R P. Okay, now ये हमारा एम आर पी तो हो गया। अब इसी तरीके से बिल्कुल हम एक काम कर लेते हैं, स्पैन के जस्ट बाद फिर से एक और स्पैन लेते हैं राइट साइड के लिए, ठीक है, जहाँ पे हमारा स्पैन क्लोज हुआ है, रहेगा ही सेम पैराग्राफ टैग के अंदर ही। अगेन हम यहाँ पे लेते हैं स्पैन और इस स्पैन टैग का क्लास जो होगा वो फ्लोट राइट होगा। एंड यहाँ पर स्पैन के अंदर हम एक काम कर लेते हैं, स्ट्रॉन्ग टैग यूज़ करते हैं, डीपी कोलन, और यहाँ पे जस्ट हमें डीपी की वैल्यू प्रिंट करा देनी है, इंडिविजुअल प्रोडक्ट डॉट डीपी, ठीक है। तो आपका क्या प्रिंट हो गया, पूरा पूरा आपकी प्रोडक्ट की डिटेल्स प्रॉपर प्रिंट हो जाएगी यहाँ पर। नाउ अब हम ये करेंगे, इस पैराग्राफ के बाद जो हमारा ड्यू टैग क्लोज हुआ है, इस कॉल एम डी एट के बाद हम आते हैं, नहीं यहाँ पे भी नहीं, हम अब डायरेक्ट रो के बाहर ही आ जाते हैं, इस रो के बाहर यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर एक काम कर लेते हैं, एक पैराग्राफ लेते हैं और अभी रहने देते हैं, ठीक है, इसमें ज़्यादा डिटेल हम नहीं जाते, एक बार आते हैं ब्राउज़र पे और देखते हैं आउटपुट, ठीक है। तो यहाँ आउटपुट पे आपको कुछ ऐसा आउटपुट देखने को मिल रहा है, बिल्कुल गंदा सा, जहाँ पे आपको कोई काम का डिटेल नहीं मिला। लेट सपोज फिर से हम इस पर क्लिक करते हैं तो अब सही आ गया, ठीक है। एक्चुअली कैश फाइल पे रीड था, डिटेल्स दिख नहीं रही थी। यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में इमेज आया और आपको ये सारी डिटेल्स आ गई, लेकिन यहाँ पर आपका डिस्क्रिप्शन वाकई में नहीं आया है। सो लेट मी चेक कि आइटम नेम आया, डिस्क्रिप्शन क्यों नहीं आ रहा। एमआरपी वगैरह तो भी आ गया है हमारा, बट डिस्क्रिप्शन नहीं आ रहा। तो हम डिस्क्रिप्शन एक बार चेक करते हैं, हमारे टीएस पार्ट में आई थिंक कुछ प्रॉब्लम है, हो सकता है फिर तो। यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर हम चेक करते हैं तो प्रोडक्ट की डिटेल, अपलोड डिस्क्रिप्शन, ठीक है, एक बार चेक करके देखते हैं कि यहाँ पे क्या आया है। ठीक है, कंसोल पे आते हैं, हमने सारा डेटा कंसोल तो कराई है। अच्छा, कुछ एरर भी आ रही है। ये रहा मेरा माई सिंगल प्रोडक्ट का ऑब्जेक्ट। प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन यहाँ पे आ रहा है ना, और प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन आना चाहिए, ये प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन नहीं आ रहा है यहाँ पे। और यहाँ पे अपलोड फ़ोटो अनडिफाइंड है चेकआउट कंपोनेंट के एटीन्थ नंबर लाइन पे। ठीक है, हमको लगता है पुराना वाला कोड था। ओके, ये कौन सा है, thirty four number, thirty four number देख लेते हैं, पता चल जाएगा। थर्टी फोर्थ नंबर लाइन ये रहा। ठीक है, इंडिविजुअल प्रोडक्ट के अंदर, इसके अंदर हमारा क्या आया है, प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन। यहाँ पेस्ट कर देते हैं, बट यहाँ पे एरर आ रहा है, property product description is not does not type of product. ठीक है, ये प्रोडक्ट का टाइप नहीं है। ओके, कोई नहीं, हम आते हैं यहाँ पे, जहाँ जहाँ चेंजेज है वहाँ हम ठीक करेंगे। तो यहाँ से हम प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन चेंज करेंगे, सेव कराएंगे, और यहाँ पर दो जगह चेंज है अभी, यहाँ पर भी हम प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन करेंगे और यहाँ पे प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन करेंगे, सेव कर देंगे। अब एक बार चेक करते हैं क्या ब्राउज़र पे आउटपुट बाईस नंबर पे एरर है, चेकआउट कंपोनेंट बाईस ये रहा। ठीक है, सेव कर नहीं हुआ है ना ये फाइल। ठीक है, अब देखते हैं, अब देखते हैं डिस्क्रिप्शन आता है कि नहीं। तो बैक करते हैं और फिर से हम अगेन अब डोर कॉटन पे आते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा डिटेल आ गया, पॉलिस्टर डोर कॉटन एयर एंड उसकी डिटेल्स। और यहाँ पर आ रहा है, आपको देखने को मिल रहा है M R P rate and D P rate. ठीक है, परफेक्ट। अब ये डिटेल पेज एकदम सही दिख रहा है। एंड नाउ अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। नेक्स्ट पॉइंट पे हमें अब मेन चीज़ करना जो है वो ऑर्डर क्लियर करना है। ठीक है, तो हम <clears throat> यहाँ पर एक काम कर लेते हैं कि ये हमने कितना एट्थ कॉलम ऐड किया था। ठीक है, अब इसके बाद आते हैं और यहाँ पर हम एक अगेन डिव क्रिएट करेंगे, dot col hyphen M D hyphen four, और इस फोर पे अब बेसिकली मैं बनाने वाला हूँ फिर से एक कार्ड। तो मैंने लिया कार्ड और कार्ड के अंदर डॉट कार्ड हाइफन हेडर। ठीक है, और इस हेडर के अंदर मैं देने वाला हूँ एड्रेस डिटेल।
ठीक है, एड्रेस डिटेल्स। एंड नाउ यहाँ पर इसके जस्ट नीचे मैं आता हूँ और यहाँ पे अब मैं बनाने वाला हूँ कार्ड की body, dot card hyphen body, ठीक है। और इस कार्ड बॉडी में अब हम एक फिर से एच फाइव टैग लेने वाले हैं, बेसिकली एच फाइव डॉट, और ये बेसिकली होगा हमारा card hyphen title dot text hyphen bold, ठीक है। और यहाँ पर बेसिकली हम सिंपली रिप्रेजेंट कराएंगे इन, सॉरी, यहाँ पर यूज़र हमें तो प्रिंट कराना है ना, यूज़र का एड्रेस, तो यहाँ लिखेंगे user address dot name, user address का नेम, एंड then फिर यहाँ पे अगेन हम एक पैराग्राफ टैग लेंगे और इस पैराग्राफ टैग के का क्लास होगा कार्ड हाइफन टेक्स्ट, ठीक है। और यहाँ पर हम user address dot add line one, बिल्कुल इसी तरीके से अगेन कॉपी करेंगे एंड पेस्ट पेस्ट, और यहाँ पर साथ ही साथ एक काम कर लेते हैं, again address one and address two भी यहीं प्रिंट करा लेते हैं। इसको करते हैं कॉपी और यहाँ करते हैं पेस्ट, इसको देते हैं एड्रेस टू, ठीक है। एंड थर्ड पे यहाँ पे हम दे देंगे सिटी, यहाँ पे देंगे हम state, okay. Now and city हो गया। अच्छा, हम सिटी और स्टेट एक साथ में ही रख देते हैं, एड्रेस वन और एड्रेस टू के साथ में ही रख देते हैं, बहुत ज़्यादा लेंदी नहीं होगा। एंड थर्ड पे नेक्स्ट पे हम रखेंगे पोस्टल कोड, ठीक है। तो पोस्टल कोड के लिए हम जिप कोड रिप्रेजेंट कराएंगे, तो यहाँ देते हैं जिप कोड और यहाँ पे हम हार्ड कोडेड लिख देते हैं पोस्टल कोड कोलन ये, ओके। एंड नाउ बिल्कुल इसी तरीके से हमें मोबाइल नंबर भी यहीं पे रिप्रेजेंट उसका करा देंगे जो बंदा डिलीवर करना चाह रहा है उसी यूज़र का। तो यहाँ पे हम कराएंगे कॉन्टैक्ट नंबर और यहाँ दे देते हैं user contact number directly, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पूरा। एंड नाउ अब हम एक यहाँ बटन बनाएंगे एंकर टैग, जिसका क्लास देंगे B T N dot B T N hyphen primary, okay. और इस पे हम यूज़ करेंगे क्लिक मेथड, और इस पे कॉल करेंगे क्या, प्लेस ऑर्डर। और साथ ही साथ इस प्लेस ऑर्डर के साथ साथ यहाँ पर हम एक हम्म, लिख देते हैं डिलीवर here, ठीक है। और इतना ही नहीं, और हम आगे एक काम करते हैं, एक डिव लेते हैं basically dot alert dot alert hyphen info, ठीक है। ये क्लास लेते हैं डिव का और रोल इसका देते हैं अलर्ट। और इस डिव के अंदर एक सिंपली स्ट्रॉन्ग टैग ले लेते हैं, यहाँ देते हैं नोट कोलन एंड अब यहाँ पे एक छोटा सा हम मैसेज बाईपास कराते हैं, ध्यान देना, ठीक है। We are not giving multiple address, okay, addition if you want to deliver in different address for new change in address, sorry, for now change in change the address in। अब उसके बाद हम माई प्रोफाइल के लिए यहाँ पर मल्टीपल, ठीक है, और एडिशन, नाउ इसके इन के बाद हम यहाँ पर डायरेक्टली एक स्पैन टैग लेते हैं, ठीक है, और इस स्पैन टैग का हम राउटर लिंक, राउटर लिंक में क्या देंगे, forward slash my hyphen profile. अब ये माई प्रोफाइल पर रिडायरेक्ट कर देगा और साथ ही साथ यहाँ पर मैं क्लास दे देता हूँ, जो क्लास होगा text hyphen info and S I M hyphen pointer, और यहाँ पर सिंपली देता हूँ माई प्रोफाइल। उसके बाद देता हूँ सेक्शन। दैट्स इट। अब हम सेव करके डायरेक्टली आउटपुट आपको दिखाते हैं इसका, ये आपको दिख रहा होगा, ठीक है। लेट सपोज़ अगर हम बैक करते हैं एक बार और प्रोडक्ट एरिया पे आते हैं और हमें ये स्टैंड ऑर्डर करना है, बाय नाउ पे क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पर हमें इमेज दिख रही है, हमारी आइटम्स, आइटम की डिटेल, एमआरपी एंड ये आपका यहाँ पर कुछ आपकी डिटेल यहाँ मिस हो रही है, एड्रेस वन एंड एड्रेस टू, तो आई थिंक इसमें कुछ गड़बड़ी है, देखना पड़ेगा। बाकी पिन कोड यहाँ पे जो रहेगा और जो भी आपका कॉन्टैक्ट डिटेल है, deliver here, now you are giving multiple address, अगर यहाँ पे कोई क्लिक करेगा तो वो पहुँचेगा माई प्रोफाइल के सेक्शन पे, ठीक है। बट ये भी वर्क नहीं कर रहा तो इसको मैं देख लेता हूँ, लेकिन मेरी डिज़ाइन ऑलमोस्ट डन हो चुकी है। इस पर बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं, फटाफट देख लेते हैं कि यहाँ पर एड्रेस मेरा क्यों नहीं आया। तो एक बार चेक करते हैं, कुछ कंसोल पर एरर आया है। यहाँ पर रीडिंग नेम 38 नंबर पे गड़बड़ है और अपलोड फ़ोटो अनडिफाइंड, एक बार क्लियर ही कर देते हैं, ठीक है। यहाँ से मैंने किया क्लियर और अगेन बायर पे आया, ठीक है, और मैं इस बॉटल पे करता हूँ क्लिक। अब देखता हूँ कहाँ पर, यहाँ एड्रेस पे add line one, add line two, ठीक है।
चलो ठीक है, कोई नहीं। थर्टी एट नंबर पे एक बार मुझे एच टी एम एल में देखना है कि कुछ तो गड़बड़ है थर्टी एट पे, ठीक है। तो थर्टी एट कहाँ रहे, ये रहा ऐड लाइन वन, हाँ यहीं पे गड़बड़ है ना, ये रहा ऐड लाइन वन और ऐड लाइन टू। सेव कर देते हैं। अब एक बार ब्राउज़र पे आते हैं, इसको करते हैं क्लोज़, बैक करते हैं, कोई प्रोडक्ट अगेन क्लिक करते हैं। जैसे क्लिक करते हैं आप देख सकते हो ये एड्रेस रहा और ये डेली रहा, स्टेट पे ट्रिपल डॉट था, एड्रेस वगैरह सारी चीज़ें हैं। डिलीवर हियर क्लिक कर दोगे तो आ जाएगा your order place successful, okay कर दोगे तो आप इस पर आ जाओगे, ठीक है। तो ये चीज़ आपकी हो गई डन। तो मिलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, keep practice, keep coding, take care guys.